नौवें सप्ताह के पाँचवें लेक्चर में आपका स्वागत है। इस पूरे सप्ताह हमने Fourier Series और फूरियर ट्रांसफॉर्म देखा। तो चलिए मैं आपको याद दिलाकर शुरू करता हूँ कि हमने क्या अध्ययन किया Fourier Series के रूप में। यह Fourier Series है और x का f निश्चित रूप से आर्बिट्रेरी फंक्शन है। जैसा कि आपको याद होगा कि शून्य बाय दो फंक्शन के औसत को दर्शाता है और अन्य टर्म कोसाइन और साइन पदों को कैप्चर किया गया है। उस औसत मान के बारे में ऑसिलेशन जो किसी विशेष सवाल के लिए आपके लिए, यदि आपका औसत आपके उद्देश्यों के लिए बहुत ज़रूरी नहीं है, आप इसे हमेशा शून्य पर सेट कर सकते हैं। लेकिन फिर भी आपको ध्यान में रखना चाहिए कि ऐसे उदाहरण हो सकते हैं जहां औसत महत्वपूर्ण हो। एम्स पीएम्स को इंटीग्रल के संदर्भ में लिखा जा सकता है। तो हमने लिया कॉन्टिनम लिमिट। तो बोलने के लिए हम Fourier Series से फूरियर ट्रांसफॉर्म की ओर गए। तो इस स्थिति में हमारे पास फलनों का एक पेयर है तो दिया गया है टी का एफ। तो यहाँ अपने फलन को समय के फलन के रूप में समझना अधिक सुविधाजनक है, लेकिन यह आवश्यक नहीं कि समय का फलन हो। यदि ऐसा होता तो उस स्थिति में मेरे पास न्यू के ट्रांसफॉर्म का यह पेयर न्यू का एफ है। ऐसे मामले में न्यू फ्रीक्वेंसी है कैपिटल एफ न्यू, जो इस इंटीग्रल द्वारा दिया गया है जिसे मैंने यहाँ लिखा है, और यह टी की एफ फोरियर फ्रीक्वेंसी है। दूसरे शब्दों में मैं एक ही फंक्शन को फ्रीक्वेंसी स्पेस में देख रहा हूँ, इसलिए फंक्शन समान है लेकिन यह फ्रीक्वेंसी स्पेस में शायद अलग दिखता है। इसके बारे में महत्वपूर्ण बात है कि टी के फंक्शन एफ को आवधिक होने की आवश्यकता नहीं है। तो याद है कि जब हमने इस Fourier Series को लिखा, हम स्पष्ट रूप से मानते हैं कि फंक्शन x का f आवधिक है, लेकिन यहाँ हम अपनी आवधिकता आवश्यकता से मुक्त होते हैं। और इसी प्रकार आप अपने चारों ओर दूसरी तरह से जा सकते हैं, आप न्यू के कैपिटल एफ से जा सकते हैं। यदि फ्रीक्वेंसी स्पेस में कोई फंक्शन दिया जाता है तो आप टाइम डोमेन में उसी फंक्शन को दर्शा सकते हैं, तो इसे इनवर्स फूरियर ट्रांसफॉर्म कहा जाता है। इस जानकारी के साथ अब तीन प्रश्न करते हैं जो कि मैंने इस लेक्चर के लिए प्लान किए हैं। पहला सवाल हाफ वेव रेक्टिफायर के लिए Fourier Series ढूंढना है। अब हाफ वेव रेक्टिफायर आपके लिए क्या करता है? तो यह केवल यही रहेगा। इस वेवफॉर्म के पॉजिटिव भागों को रखें। अन्य शब्दों में, एक बार शोधन हो जाने के बाद या वेवफॉर्म बस यही होगा। तो यह एक आवधिक फंक्शन है जिसकी मूल अवधि है। मान लीजिए कि यह शून्य से दो पाई के बीच जा रहा है। फंक्शन को देखते हुए आप वास्तव में कोई गणना किए बिना कुछ अनुमान लगा सकते हैं। उदाहरण के लिए आप देख सकते हैं कि इस फंक्शन का औसत शून्य नहीं होगा। तो स्पष्ट रूप से औसत यहाँ कहीं होने वाला है। यह बिल्कुल इवन या एक ऑड फंक्शन नहीं है। तो यहाँ मेरा फलन है f का x, और भले ही मैंने मूल यूनिट में फंक्शन निर्दिष्ट किया हो जो शून्य और दो पाई के बीच स्थित है, आपको याद रखना चाहिए कि यह एक आवधिक फंक्शन है। यह संपूर्ण वास्तविक अक्ष तक फैला है। आइए पहले फंक्शन के औसत मान की गणना करें। यदि आपको याद है कि यह फंक्शन का माध्य मान शून्य के लिए हमारा मूल सूत्र है, आसानी से पाई और दो पाई के बीच फंक्शन का मान शून्य होता है, अतः वह x का f होगा h sin x शून्य से pi sin x dx। अगली क्वांटिटी जो मैं खोजना चाहता हूं वह है बेशक a n। एन्स इस तरह दिया गया है बाय एक पाई शून्य से दो पाई x का f cos n x dx। तो याद है कि इन गुणांक दोनों a n और b n, जब आप उन्हें इस इंटीग्रल के माध्यम से मूल्यांकन करते हैं, जब इंटीग्रल की सीमा आमतौर पर कहते हैं कि किसी रेंज के बीच जाना जो कि L है, सामने आने वाला फैक्टर एक डिवाइडेड बाय L by दो होगा। उदाहरण के लिए इस मामले में हमारा x शून्य से दो पाई के बीच है, तो वहां आने वाले फैक्टर को इस मान के आधे से विभाजित किया जाना चाहिए, तो इसका आधा पाई है। तो यही कारण है कि मेरे पास इस इंटीग्रल के सामने पाई फैक्टर द्वारा यह एक है। तो मुझे इस संबंध की जरूरत है, साइन ए कॉस बी होगा आधा sine A plus B plus sine A minus B. मैंने इंटीग्रल किया है और सीमाएं वहां रखनी हैं, इसलिए वे मूल रूप से दो टर्म थे। इन दो सीमाओं को रखने से हमें चार पद मिलते हैं। इससे पहले कि मैं एलसीएम ले लूं, मैं भी जोड़ दूं कि cos n plus एक पाई।
बराबर है माइनस एक की घात n plus एक के। इसलिए याद रखें कि n एक पूर्णांक है, इसलिए हम ऐसा करने में सक्षम हैं। अब हम एलसीएम लेने के लिए तैयार हैं। तो मैंने क्या किया है, मैंने माइनस एन माइनस एक की घात n बाहर। इस स्थिति में आप इनमें से चार टर्म को इस तरह से एक साथ रख सकते हैं और यह प्लस एक और प्लस एक एक साथ आपको इस दो प्लस टर्म को यहाँ देंगे। फिर से आप देखेंगे कि n n minus n यहाँ से कैंसिल होगा और फिर यह केवल दो है न्यूमरेटर में जो कि माइनस एक की घात n है, तो पूरे दो को बाहर निकाला जा सकता है। तो अब मेरे पास ए एन के लिए यह अंतिम एक्सप्रेशन है जो होगा माइनस एच बाय पाई गुणा माइनस एक की घात एन प्लस एक विभाजित किया गया है एन प्लस एक गुणा एन से मैंने इंटीग्रल बी एन के लिए लिखा है। फिर से हमें वही काम करने की ज़रूरत है, तो यह इंटीग्रल केवल तब योगदान देगा जब यह n उस संख्या के बराबर होगा जो इस x के सामने है। तो इस मामले में एक होता है। तो एकमात्र मान जिसके लिए यह इंटीग्रल शून्य नहीं होगा यदि n एक के बराबर है, जिस स्थिति में और अन्य सभी भी n बराबर हैं शून्य के n के लिए एक से बड़ा होने पर। अब हम सभी परिणाम एक साथ रख सकते हैं। X का f बराबर है b एक अकेला है। मैं पहले इसे शामिल करता हूं पहले प्लस को, तो इन सब के साथ चलिए फ़ंक्शन को फिर से बनाते हैं। अब मैं इन सभी टर्म को एक साथ इकट्ठा कर सकता हूं और अंतिम एक्सप्रेशन लिख सकता हूं, इसलिए यह हमारे फ़ंक्शन के लिए अंतिम परिणाम है। अगला सवाल एक सवाल है जहां फ़ंक्शन केवल एक निश्चित क्षेत्र के भीतर परिभाषित किया गया है। यहाँ फ़ंक्शन x का f है cos square x और हमें इसे ज्ञात करना है तो एक फूरियर प्रदर्शन। तो आइए पहले इस फ़ंक्शन को प्लॉट करें। तो यहाँ मैंने आपके लिए cos square x function plot किया है। इसलिए ध्यान देने योग्य बात यह है कि यह एक इवेन फ़ंक्शन है। यह इस फिगर से बहुत स्पष्ट है और बेसिक पीरियोडिसिटी यहाँ से यहाँ होगी जो कि शून्य से पाई तक जाएगी। तो एक और बात आप कह सकते हैं कि निश्चित रूप से फ़ंक्शन का औसत मान शून्य नहीं है और क्योंकि यह एक इवेन फ़ंक्शन है, किसी भी गणना के बिना आप कह सकते हैं कि सभी बी एन।
गुणांक शून्य हो सकते हैं सभी n के लिए। तो इसके साथ चलिए बस ए एन और फ़ंक्शन के औसत मान की गणना करें। इसलिए यहाँ मैंने फ़ंक्शन के औसत मान के लिए शून्य के लिए मानक सूत्र लिखा है, ठीक है। तो मैंने इंटीग्रल की सीमाएँ डाल दी हैं और यह शून्य बदलकर एक हो गया है। अब हम सभी अन्य गुणांक की गणना करेंगे। N's function cos square x को गुणा किया गया है cos n x d x से। फिर से हम रिप्लेस करते हैं cos square x by एक प्लस cos दो x divided by दो और इस पूरे को दो cos n x dx से गुणा करते हैं। इसलिए इन दोनों इंटीग्रल को करना आसान है, विशेष रूप से यह दूसरा इंटीग्रल जो आपको करना चाहिए। याद रखें कि यह उन सूत्रों में से एक जैसा है जिसे हमने पहले दिन देखा था जब हमने Fourier Series शुरू किया था। सामान्य तौर पर cos n x cos mx का इंटीग्रल क्या है, इसलिए एकमात्र टर्म जो बच जाएगा जब mn के बराबर हो तो इस इंटीग्रल को देख रहे हैं, ऐसा प्रतीत होता है कि यहाँ से केवल एक ही टर्म बच सकता है जब n दो के बराबर हो, और आप देख सकते हैं कि पहला टर्म यहाँ एक integral over cos n x है जो मुझे sin n x divided by n और sin n x देगा। n का मान क्या है? n पूर्णांक होने पर भी x पाई के बराबर शून्य होगा और x शून्य के बराबर होगा, इसलिए पहला इंटीग्रल पूर्ण रूप से शून्य है। स्पष्ट रूप से हम एक ऐसी स्थिति की ओर बढ़ रहे हैं जहां सभी एन्स शून्य हैं, केवल एक को छोड़कर जिसके लिए n दो के बराबर है। तो आपके पास एक ऐसी स्थिति होगी जहां दो एक बटा दो के बराबर है, अंतिम परिणाम आधा प्लस आधा गुणा दो एक्स होगा और अन्य सभी एन्स शून्य होंगे और बी एन्स भी शून्य होंगे। तो हमारे पास परिणाम है कि cos square x बराबर एक प्लस cos दो एक्स बटा दो है। ठीक है, इसमें आश्चर्य नहीं है, यह सिर्फ मूल ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज में से एक है। यहाँ प्रश्न यह है कि मेरे पास t का f है जो कि दो एक्सपोनेंशियल फंक्शन का गुणन है, एक e की घात आई दो पाई न्यू शून्य टी है और फिर exponentially decaying function n times tau कुछ टाइम कांस्टेंट है। आप देखेंगे कि यह केवल।
डैम्प्ड हार्मोनिक ऑसिलेटर का हल है। अब मैं जो चाहता हूं वह इसके फूरियर ट्रांसफॉर्म को खोजना है। तो न्यू का एफ इसके द्वारा दिया जाएगा, क्योंकि समय शून्य से अनंत तक जाता है। हम शून्य से अनंत तक एकीकृत करेंगे टी का एफ ई घात माइनस आई दो पाई न्यू टी डी टी। इसलिए मैंने इसे ऐसे लिखा है ई की घात माइनस कोई constant into T integrated over T. यह इंटीग्रल फिर से करना आसान है, बस एक एक्सपोनेंशियल इंटीग्रल न्यू का एफ होगा जो कि इंटीग्रल के बाहर ले जाया जा सकता है, और यह इंटीग्रल के इस परिणाम का मूल्यांकन शून्य और अनंत के बीच किया जाना चाहिए। अब आप देख सकते हैं कि अगर मैं अपर लिमिट टी अनंत के बराबर रखता हूं तो न्यूमरेटर बस शून्य हो जाएगा, और अगर मैं लोअर लिमिट रखता हूं तो यह मुझे एक देगा, और इसलिए अंतिम परिणाम होगा A divided by I two pi nu minus nu zero plus एक बाय टाउ। तो यह मेरा एफ का न्यू है, और मैं इस तथ्य का भी उपयोग करूंगा कि दो पाई न्यू ओमेगा है और दो पाई न्यू शून्य ओमेगा शून्य है। अब इसे देखना अधिक सुविधाजनक है क्योंकि इसे पावर स्पेक्ट्रम कहा जाता है, इसलिए हम गणना करना चाहेंगे कि न्यू टाइम्स का एफ स्टार न्यू का एफ क्या है, ताकि मुझे इसका मॉड्यूलस स्क्वायर मिले, और यह एक पॉजिटिव डेफिनेट फंक्शन होगा। यह आई अंदर होना चाहिए था, तो मैं सीधे इस एफ न्यू स्क्वायर का परिणाम लिखता हूं और यह मुझे देने वाला है। इसलिए न्यू का उपयोग करने के बजाय मैंने ओमेगा का उपयोग किया है। हम न्यू और ओमेगा के बीच के संबंध को जानते हैं। इसे थोड़ा और अधिक समझने के लिए यह देखना बेहतर होगा कि यह कैसा लगता है। अगर मैं इसे प्लॉट करूं तो यह फंक्शन कैसा लगेगा। एक फंक्शन का फोरियर ट्रांसफॉर्म जिसका एम्पलीट्यूड एक्सपोनेंशियली डिके हो रहा है, इसलिए यह मेरा टी का एफ था और यहाँ मैंने पावर स्पेक्ट्रम प्लॉट किया है। पीक तब होता है जब न्यू दूसरे शब्दों में शून्य के बराबर होता है। यह इस कथन के बराबर है कि न्यू शून्य या फ्रीक्वेंसी न्यू शून्य इस फंक्शन में सबसे अधिक योगदान देता है। अन्य सभी फ्रीक्वेंसी का योगदान अपेक्षाकृत कम होता है और वहां न्यू शून्य के आसपास डिके होता है।